हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप लोग यहां पे POCO X5 Pro 5G के फ़ोन में अगर आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है तो आप लोग यहाँ पे उसको बंद करना चाहते हैं तो कैसे यहाँ पे ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग को बंद करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पे उसको जो है बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग को बंद करने के लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेनी है। आप लोग यहाँ पे सेटिंग को ओपन कर लीजिए। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आता है एप्लीकेशन का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सिस्टम ऐप सेटिंग का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरीके से दिखाई देगा। तो फिर यहाँ पे आपको ऊपर की ओर फिर से स्लाइड करनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको कॉल सेटिंग का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ओके, यहाँ पे आप लोग जैसे ही इसको क्लिक करेंगे ना तो फिर यहाँ पे आपके सामने फिर से एक नया इंटरफेस आ जाएगा। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आता है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे ना तो ये जो ऑप्शन है कॉल रिकॉर्ड कॉल ऑटोमेटिकली का, तो ये जो ऑप्शन है वो आपके फ़ोन में ऑन रहेगा, तो आपको यहाँ पे इसको बंद करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे ये वाला सेटिंग को बंद करते हैं तो आपके फ़ोन में जो कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा होने हो, हो रहा था पहले ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा था, तो वो जो है बंद हो जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे इसको जो है बंद कर दीजिए, फिर आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग नहीं होगा। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपने फ़ोन में ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग को यहाँ पे बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।